दोस्तों, आजकल हर फील्ड में इंटरनेट का प्रयोग बढ़ता ही जा रहा है। इसमें खरीदारी, बैंकिंग, पेमेंट और दूसरे कई काम लोग आजकल ऑनलाइन करना ही पसंद कर रहे हैं और इससे समय की भी काफी बचत होती है। खासकर युवा इंटरनेट के जरिए ही फाइनेंस से जुड़े सारे काम कर रहे हैं। युवा लोग इंटरनेट पर ही किसी दूसरे फाइनेंशियल प्रोडक्ट की तुलना में इंश्योरेंस पॉलिसी को खरीदना काफी पसंद कर रहे हैं। यह कई तरह से सुविधाजनक भी है और इससे फायदा भी मिलता है। ऐसा देखा गया है कि आजकल इंटरनेट पर दूसरे फाइनेंशियल प्रोडक्ट की तुलना में लोग लाइफ इंश्योरेंस कॉरपोरेशन के प्लान्स के बारे में काफी सर्च कर रहे हैं। लाइफ इंश्योरेंस की पॉलिसी अब लोग ऑनलाइन ही लोग खरीद रहे हैं। ऑनलाइन सुविधा मिलने की वजह से इंश्योरेंस पॉलिसी खरीदने के लिए डॉक्यूमेंट से जुड़ा काम इंश्योरेंस कंपनी का ऑफिस में जाने से लगने वाले समय की बचत भी होती है। सिर्फ कुछ सर्चिंग और फोन कॉल से काम हो जाता है। अब ऑनलाइन एक सही इंश्योरेंस प्लान खोजना आसान हो गया है। कई वेबसाइट की मदद से लोग अपनी जरूरत के मुताबिक प्लान की तुलना करके उनका चुनाव कर सकते हैं और वे अपनी पॉलिसी को डिजिटली मैनेज भी कर सकते हैं। इससे कागजी काम भी नहीं करना पड़ता है। ऑनलाइन प्लान ऑफलाइन प्लान के मुकाबले काफी सस्ते भी पड़ते हैं। इसके लिए भुगतान में किए जाने वाला प्रीमियम ऑफलाइन प्लान की तुलना में 30 से 40 फीसदी सस्ता भी होता है। एलआईसी का टेक टर्म एलआईसी का सबसे सस्ता टर्म प्लान है। यह केवल ऑनलाइन ही मिलता है। ऑनलाइन प्लान का प्रीमियम सस्ता होने के पीछे कई कारण होते हैं। सबसे पहली बात यह है कि इसमें कोई बिचौलिया नहीं होता है। इससे कमीशन की भी बचत होती है और ऑनलाइन इंश्योरेंस में प्लान लेने में धोखे की कोई गुंजाइश नहीं रहती। वेबसाइट पर अलग अलग प्लान की तुलना करने से आसानी से समझा जा सकता है कि कौन सा प्लान आपके लिए बेहतर होगा। इसके अलावा प्लान लेने के पहले पॉलिसी दस्तावेज को पढ़कर समझा जा सकता है। जिन लोगों ने पहले से इंश्योरेंस ले रखा है, उनकी सर्विस रिव्यू भी देखने को मिलती है। इससे इंश्योरेंस खरीदने का निर्णय लेने में आसानी होती है। ऑनलाइन इंश्योरेंस लेने पर क्लेम और दूसरी महत्वपूर्ण जानकारी कस्टमर वेबसाइट पर मिल जाती है। उसे एजेंट की सलाह की कोई जरूरत नहीं होती है। अगर कस्टमर को कोई खास जानकारी चाहिए तो खुद इंश्योरेंस प्लान के बारे में जानकारी जुटाने की कोई जरूरत नहीं है।
एलआईसी की वेबसाइट पर भी एलआईसी मित्र को एक कॉल, फ़ोन कॉल करना ही काफ़ी है, वे सारी जानकारी मुहैया करा देते हैं। इसलिए पॉलिसी खरीदने में किसी तरह की गलती होने की संभावना कम रहती है। दोस्तों, किसी भी एलआईसी पॉलिसी से जुड़ी किसी जानकारी के लिए आप इस नंबर पर व्हाट्सएप भी कर सकते हैं। मित्रों, यहाँ आपको एक बात और भी कहना चाहूँगा कि जैसे कि हर एक चीज़ में कुछ फायदे होते हैं और कुछ उसके नुकसान भी होते हैं, वैसे ही ऑनलाइन बीमा पॉलिसी लेने में भी आप इसे बिना किसी एजेंट या अभिकर्ता के लेते हैं तो इसमें यदि कोई डेथ क्लेम आता है तो एजेंट के बीच में ना होने के कारण आपके बाद आपके परिवार को खुद ही ऑफिस में इसके लिए क्लेम लेने के लिए जाना पड़ सकता है और थोड़ा इसमें टाइम भी लग जाता है कई बार। और यदि आपने इसे किसी एजेंट से लिया होगा तो यह उसकी जिम्मेदारी बनती है कि वह आपको क्लेम भी दिलाए और आपकी फैमिली को परेशान ना होना पड़े। तो मित्रों, आज की इस वीडियो में इतना ही। कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए दोस्तों नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद।